Hey guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपके लिए नया पार्सल लेके आए हैं, जिसको मैं यहाँ पे आपके साथ ओपन करके दिखा रही हूँ कैसा है ये पार्सल। और इसमें कुछ अलग होने वाला है, ना ही इसमें कोई मैंने कपड़ा मंगाया है, ना ही कोई ज्वेलरी है, इसमें कुछ अलग डिफरेंट है। और ये कुछ मैंने किचन से रिलेटेड मंगाया है सामान। मैं आजकल इतना सारा पार्सल मंगा चुकी हूँ कि मेरी मम्मी, मेरे घर वाले लोग मेरे से परेशान हो गए। मुझे लगता है कभी कि कहीं मेरे घर वाले मुझे घर से बाहर ना निकाल दे। इतना पार्सल हर रोज़ कोई ना कोई पार्सल आता ही रहता है। तो आज मैंने अपनी मम्मी को खुश करने के लिए, मम्मी खासकर परेशान रहती है मेरे पार्सल से, तो मैंने सोचा क्यों नहीं आज मम्मी के लिए कुछ मम्मी के यूज़ का सामान मंगाया जाए। बहुत दिनों से मम्मी बोल रही थी कि इडली का बर्तन मंगाएंगे, तो हमने इस बार इडली का बर्तन मंगा लिया। तो हमने सोचा आप लोगों के साथ भी इसको शेयर करते हैं, इसका क्वालिटी कैसा है और आप लोग इसे ले सकते हो या नहीं। तो गाइस, इसमें ये फोर प्लेट का मैंने इडली का Idli maker लिया है, जिसका प्राइस है बस आपको दो सौ उनतालीस रुपया। ऑनलाइन पेमेंट करोगे आप तो दो सौ अट्ठारह में ही मिल जाएगा, ऑफ़र में चल रहा है। क्वालिटी गाइस इसका बहुत बढ़िया है, प्योर स्टील का है और चार प्लेट है इसमें। हर एक प्लेट आप इसको ऐसे निकाल के धो सकते हो और इसमें जो इडली का सामग्री होता है इसको भर के और इसमें एक एक करके लगा के आप इसे अच्छे से बना सकते हो। क्वालिटी अच्छा लगा प्राइस के हिसाब से। नीचे में एक कटोरी के शेप का ये कुछ बना है, जिसको रख के आप जिस बर्तन में, पैन में या पतीले में या कुकर में इसको डाल के बनाओगे तो आराम से बन जाता है। आपको महंगे वाला इडली का बर्तन नहीं लेना पड़ेगा, ये बहुत सस्ता है, कुकर में आसानी से बन जाता है, इसीलिए हमने मंगा लिया कि वो आपको इडली का बर्तन मंगाओगे तो आपको करीब सात आठ सौ में मिलता है और ये मुझे दो ही सौ, दो सौ के लगभग पड़ गया, दो सौ उनतालीस का। तो मैंने सोचा इसको ही मंगा लेते हैं। क्वालिटी इसका बहुत बढ़िया है गाइज। एक एक करके हम आपको यहाँ पे लगा के दिखा रहे हैं कैसे लगता है। नीचे वाला प्लेट अटैच रहता है उसमें और बाकी तीन ऐसे निकल जाते हैं। तो एक को मैंने लगा दिया, दूसरे मैं लगा रही हूँ। बहुत अच्छा क्वालिटी है, ऐसे लगता है, ऐसे एक पाइप के जैसा दिया गया है और ये आप जिस तरीके से इसको मूव करना चाहते हो कर सकते हो। ये कटोरी में नीचे में आपको एक नट लगा हुआ है, चाहे तो इसे अलग-अलग करके आप सब कुछ अलग कर सकते हो, चारों प्लेट अलग कर सकते हो। लास्ट में ऊपर में आपको एक ऐसे स्क्रू के जैसा नट दिया गया है, जिसको आप ऐसे टाइट करके अच्छे से इसको कस देंगे तो हिलेगा नहीं, एकदम टाइट हो जाएगा। और इनमें आपको करीब एक बार में सोलह idli बन के तैयार होगा। क्वालिटी गाइस मुझे इसका बहुत बढ़िया लग रहा है। शायद मेरी मम्मी इसको देख के खुश हो जाए और मुझे पार्सल के लिए फिर ताना देना बंद कर दे गाइस। बहुत बढ़िया है। और साथ में आपको एक यहाँ पे ब्रश मिल रहा है, जो इसमें जब आप बनाओगे तो यहाँ पे डायरेक्ट तो उसको नहीं डाला जाता है, कुछ ऑयली तेल या घी कुछ भी लगा के लगाया जाता है। उसी के लिए स्पेशली ये ब्रश दिया गया है। ब्रश का क्वालिटी बहुत बढ़िया है। आगे में, पीछे में यहाँ पे स्टैंड में फाइव फाइबर है और आगे में ये जो रबड़ वाला बना हुआ है ब्रश, ये प्लास्टिक का नहीं है, रबड़ का है। चारों में आपको ऐसे तेल लगाना होगा, फिर इसमें भर के और आसानी से बन जाएगा। डाल दो कुकर में और अच्छे से खाओ, एंजॉय करो। और इसमें गाइस बहुत बढ़िया लगा। आप लोग को कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट करके बताना। गाइस प्लीज़ मेरे वीडियो को सपोर्ट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। Bye bye.